हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सभी? <clears throat> तो चलिए भी स्टार्ट करते हैं आज के अपने सेशन को। और माइक का थोड़ा सा इशू हो गया था, उस वजह से आज मुझे ये माइक इस्तेमाल करना पड़ा है। कल थोड़ी सी वॉइस में प्रॉब्लम आ गई थी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के अपने सेशन को। सभी लोग जुड़ जाइए फटाफट। और भाई Unacademy पर नए कोर्सेज स्टार्ट हो रहे हैं कई सारे, तो आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर आपको डेली लाइव क्लासेस मिलने वाली हैं। ठीक है, लाइव टेस्ट एंड क्विजेस का फॉर्मेट भी मिलने वाला है आपको। साथ ही स्ट्रक्चर कोर्सेज होंगे, यानी कि भाई SSC में आपने एक सब्सक्रिप्शन लिया, SSC के अंडर आने वाले जितने भी एग्जाम है सभी की तैयारी आप कर पाएंगे, यानी कि एक सब्सक्रिप्शन आपको लेना है और अनलिमिटेड एक्सेस आपका रहेगा। ठीक है, इसके अलावा रिकॉर्डेड जो कोर्सेज रहेंगे पहले के वो भी आप देख पाएंगे सभी एजुकेटर के। SSC में अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो SSC के सभी कोर्सेज आप जो है देख पाएंगे। साथ ही जो है किसी भी कोर्स में आप जो है इनरोल कर पाएंगे SSC के में। तो भाई इसके अलावा और भी फायदे रहते हैं भाई आपके Unacademy पर कंप्लीट आपको कोर्स मिल जाएंगे, नोट्स आपको वहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट में प्रोवाइड करा दिए जाएंगे, तो आप बिल्कुल अपनी शांति से अलग पढ़ सकते हैं बैठ के। कोचिंग वाला माहौल, भीड़ भाड़ नहीं मिलेगी आपको। ठीक है, कोई भी डाउट रहता है तो डाउट क्लियरिंग सेशन यहाँ पर चलते हैं, डाउट आप जो है डायरेक्टली एजुकेटर से पूछ सकते हैं। तो सब्सक्राइब कर सकते हैं आप Unacademy प्लस को, जाने आने का आपका समय बचेगा और आप जो है घर में ही कोचिंग जैसा माहौल आपको मिलने वाला है, इंस्टीट्यूट जैसा, दूर आपको नहीं जाना पड़ेगा। तो Unacademy प्लस को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि जुलाई के इस माह में आपका कुछ प्राइस भी इसकी इंक्रीज होने वाली है। तो अभी टॉप एजुकेटर के टॉप बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं सात जुलाई से, तो अभी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं Unacademy प्लस को। इसके अलावा सफलता बैच आपको ये मिलने वाला है, SSC, CHSL, CGL के लिए अलग से बैचेस स्टार्ट किए जा रहे हैं, तो वो भी आप अभी ज्वाइन कर पाएंगे, क्योंकि जुलाई के इस माह में आपकी प्राइस थोड़ी सी जो है इंक्रीज होने वाली है। तो अभी इनरोल कर सकते हैं आप Unacademy प्लस में। ठीक है, तो यहाँ पर आपको जो है लगभग सात हज़ार के आसपास पड़ जाएगा आपका ट्वेंटी फोर मंथ का SSC का सब्सक्रिप्शन, जब आप यूज़ करेंगे एसपी स्टडी कोड को। किसी भी कोर्स में एनरोल कर सकते हैं आप इस कोड के द्वारा। ठीक है, एसपी स्टडी कोड आपको इस्तेमाल करना है और दस परसेंट का ऑफ आपको जो है मिल जाएगा। तो अगर आप सब्सक्रिप्शन लेने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल भी देरी ना करें, क्योंकि यहाँ से आप सब्सक्रिप्शन अभी लेते हैं तो थोड़ा सा बेनिफिट आपको हो जाएगा। Very good morning all of you. ठीक है, इसके अलावा जो है कल चार जुलाई को आपका SSC कॉम्बैक्ट भी होने वाला है, तो भाई इसमें आप जुड़ना ना भूलें। एसपी स्टडी कोड का यहाँ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लिंक आपको इसकी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ठीक है, यहाँ पर आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड प्राइस आपको बहुत अच्छा मिल सकता है, उसको जरूर ज्वाइन करिएगा। फोर्टी क्वेश्चन आपके यहाँ पर रहने वाले हैं, फिफ्टी मिनट के अंदर आपको वो करने होंगे। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं सेशन को। फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है, आंसर देंगे सभी लोग। चलिए very good morning. First question आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है, आंसर करेंगे आप लोग। पहले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? आवाज़ वगैरह सब अच्छे से आ रही है आप लोगों को, प्राप्त हो रही है? तो पहला क्वेश्चन कहता है आपसे, सरोजिनी नायडू के द्वारा कौन सी पुस्तक यहाँ पर लिखी गई है इनमें से, वो आपको जो है बतानी है। ठीक है, चलिए नोटिफिकेशन का थोड़ा सा इशू आ रहा है जिससे लोग जुड़ नहीं पा रहे, नोटिफिकेशन जा ही नहीं रहा है किसी के पास। चलिए भाई, तो स्टार्ट करते हैं हम आज की अपनी इस क्लास को। फटाफट से सभी जुड़ जाएंगे जितने भी लोग हैं। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आप लोग करें जब तक बाकी लोग जुड़ रहे हैं।
चलिए वेरी गुड मॉर्निंग, जुड़ते जाएं सभी लोग। देखिए भाई पहले क्वेश्चन की बातें कर लेते हैं हम यहाँ पर। जो पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर दिया गया है, तो पहला क्वेश्चन कहता है कि सरोजिनी नायडू के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? तो भाई द गोल्डन थ्रेशोल्ड जो है वर्ष 1905 में उनके द्वारा लिखित ये पुस्तक रहेगी, 1905 में। साथ ही हम सरोजिनी नायडू की बात करें तो भाई वर्ष 1925 में कानपुर सेशन की अध्यक्षता करने वाली पहली आपकी महिला रहेंगी, इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रेसिडेंट बनने वाली फर्स्ट इंडियन वुमेन यानी कि भारतीय महिला बनती हैं, ठीक है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश राज्य की पहली महिला राज, राज्यपाल भी बनती हैं। वो क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने, नीमराना बावड़ी राष्ट्रीय महत्व का एक स्मारक है, तो आपको बताना भाई ये कहाँ पर होगा, किस राज्य में, फटाफट बताएंगे सभी। चलिए राउडी पुलक very good morning, share कर दिया, अच्छी बात है। सेशन जल्दी से जुड़े हैं सभी लोग, लाइक एंड शेयर करते रहें। चलिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर देंगे भाई सभी लोग, जितने भी लोग जुड़ चुके हैं टू करेंगे अब आप लोग। देखिए टू आपसे कहता है कि नीमराना बावड़ी एक राष्ट्रीय महत्व की स्मारक है, तो आपको बताना है किस राज्य में स्थित है। चलिए गुजरात आंसर आ रहा है आपका, गलत हो जाएगा थोड़ा सा यहाँ पर। देखिए ये कहाँ पर है याद रखना, आप चाहो तो उसको नोट जरूर कर सकते हैं। कल भी मैंने बताया था इससे रिलेटेड आपको एक Unacademy पर हम पढ़ रहे थे, ठीक है। तो याद रखना है हमें यहाँ पर ये राजस्थान के अलवर डिस्ट्रिक्ट में आएगा भाई, ठीक है। कहाँ पर है? राजस्थान के अलवर डिस्ट्रिक्ट में है और अठारहवीं शताब्दी में इसका निर्माण करवाया जाता है ठाकुर जनक सिंह के द्वारा, ठीक है। इसका निर्माण होता है अठारहवीं शताब्दी में ठाकुर जनक सिंह के द्वारा करवाया जाता है। काफी गहरी जो आपकी ये बावड़ी रहेगी नीमराना बावड़ी, कहाँ पर है? राजस्थान में, इतना आपको जरूर याद रखना है, ठीक है। चलिए क्योंकि ऐसे क्वेश्चन एग्जाम बनते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री करेंगे अब सभी लोग, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है। हीमोफीलिया एक मानव रोग है, तो इसका कॉज क्या है, कारण पूछा जा रहा है, आप सभी लोग आंसर देंगे जितने भी लोग जुड़े हैं। हम पढ़ चुके हैं इस प्रकार के क्वेश्चन, तो किसी का गलत नहीं आना चाहिए, सभी लोग आंसर दीजिएगा। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर थ्री करें, आंसर देंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर थ्री का हमारा उत्तर क्या होगा? हीमोफीलिया क्या है? एक मानव रोग है, तो उसका कारण पूछा जा रहा है भाई आप लोगों से। चलिए सभी आंसर पढ़ेंगे भाई फटाफट से, राइट आंसर हमारा क्या होगा। देखिए भाई क्वेश्चन की बात हो रही है आप लोगों से यहाँ पर कि हीमोफीलिया से रोग की बात की जा रही है, तो डी ऑप्शन कितने लोगों का आ रहा है, बिल्कुल इसी आंसर हो जाएगा। Abhishek ji very good morning, Najeem very good morning. तो भाई यहाँ पर राइट आंसर होगा हमारा उत्परिवर्ती उत्परिवर्ती जीन, इसका सही आंसर होगा। भाई जेनेटिक रोग है, ठीक है, पीढ़ी दर पीढ़ी चलता है। उसका मुख्यतः बात करेंगे वाहक जो होती हैं इसकी महिला होती हैं, इसकी मुख्य वाहक कौन होती है? महिला होती है। ये एक ऐसा रोग रहता है आपका जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलता है, हीमोफीलिया। इसमें होता क्या है, व्यक्ति जो होता है इससे जो आपका अगर बात करें ये रोग किसी व्यक्ति को तो उसका ब्लड क्लॉटिंग नहीं होता ईजिली, ठीक है। सो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। कुछ इस प्रकार इसकी स्थिति बनती है, जैसे कि अगर हम बात करें माता से जो है पुत्र में आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, ठीक है, यानी कि प्रभावित होते हैं पुरुष और वाहक होती है मुख्यतः इसकी महिला। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स कर लेते हैं अब। ओपेक का हेडक्वार्टर सभी को पता होगा भी कहाँ पर है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं एग्जाम में।
चलिए आंसर करेंगे भाई सभी लोग। क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर फोर आ चुका है। आज आवाज़ थोड़ी सी अच्छी आ रही होगी, सभी को क्लियर आ रही है। कल थोड़ी सी दिक्कत आ रही थी, इस वजह से इस माइक का इस्तेमाल करना पड़ा है अभी कुछ समय तक, छोटा वाला माइक्रोफोन वर्क नहीं कर रहा तब तक। चलिए तो भाई क्वेश्चन नंबर फोर कहता है आपसे कि ओपेक का हेड क्वार्टर कहाँ पर है भाई? सितंबर 1960 में होती है इसकी स्थापना। पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग जो कंट्री है उनकी बात आपसे यहाँ पर की जा रही है, उसका उनका एक आपका संगठन है ओपेक, इसका हेडक्वार्टर वियना में है। बिल्कुल भाई, ऑस्ट्रिया जो ऑस्ट्रिया कैपिटल जो है आपकी वियना, इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन जो दिया गया है ए पर। ठीक है, 1960 में इसकी स्थापना होती है भाई। कब होती है? 1960 में इसकी स्थापना करी जाती है ओपेक की बगदाद में, लेकिन हेडक्वार्टर है आपका वियना में। चलिए फिर आगे बढ़ लेते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव करेंगे आप सभी अब। चलिए अच्छी बात है, वॉइस से आ रही है तो। तो भाई क्वेश्चन नंबर फाइव की बातें कर लेते हैं हम। यहाँ पर कहा जा रहा है आपसे कि महाराष्ट्र का लोक नृत्य है वो कौन सा है, वो आपको बताना है इनमें से। ये अभी पूछा गया था आपका एसएससी परीक्षा में 2020 में जो एग्जाम हुआ था ये क्वेश्चन आया था आपका। तो भाई महाराष्ट्र का लोक नृत्य है वो आपको यहाँ पर फाइंड करना है। चलिए चलिए सत्या जी बिल्कुल काफ़ी दिन बाद सेशंस आपके जो स्टार्ट किए गए हैं, थोड़ा सा स्वास्थ्य के कारणों के चलते। चलिए तो क्वेश्चन नंबर फाइव करेंगे अब हम। अब डेली चल रहा है आपका ये सेशन, सुबह आठ पंद्रह पर आप लोग जुड़ जाया करें यहाँ पर। तो भाई महाराष्ट्र का रहेगा आपका यहाँ पर लावड़ी जो ऑप्शन आपका बी पर दिया गया, ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में। यक्षगान कहाँ का होगा हम पढ़ चुके हैं कई बार, तो भाई कर्नाटक का लोक नृत्य है, कहाँ का हो जाएगा? कर्नाटक का। मटकी की बात करेंगे तो भाई ये मध्य प्रदेश का हो जाएगा। मध्य प्रदेश का जो मालवा रीजन है वहाँ का मुख्यतः ये किया जाता है मटकी। सो ऑप्शन हमारा कौन सा करेक्ट होगा भाई यहाँ पर? लावड़ी। बिल्कुल तमाशा भी है मध्य महाराष्ट्र का, ठीक है, तो तमाशा भी याद रखना है आपको, वो भी पूछा जाता है। अब देखिए ये क्वेश्चन आपका एसएससी जीडी की परीक्षा में पूछा गया 2019 की परीक्षा में कि महासागर की जो परपटी होती है मुख्यतः सिलिका और किससे बनी होती है, वो आपको बताना है। और सेशन को लाइक करते हैं अभी सभी लोग। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया है आपकी स्क्रीन पर, और क्वेश्चन कहता है कि महाराष्ट्र की पर, महाराष्ट्र की माफ कीजिएगा, महासागर की जो परपटी है मुख्यतः सिलिका और किसकी बनी होती है। चलिए बताएंगे सभी लोग राइट आंसर क्या होगा। थोड़ा सा इलेक्ट्रिसिटी इशू हो गया, लेकिन सेशन आपका कंटिन्यू चलता रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स करेंगे आप सभी। तो भाई हमारे क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर क्या होगा? तो याद रखिएगा यहाँ पर इसको सिमे के नाम से भी हम जानते हैं, डायरेक्टली इसको सिमे भी कहा जाता है क्योंकि इसमें सिलिका और जो है मैग्नीशियम होता है आपका, ठीक है। महासागर की प्रॉपर्टी जो मुख्यतः आपका सिलिका और मैग्नीशियम की होती है। ये क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, ठीक है। चलिए भाई अगला क्वेश्चन करेंगे आप सभी लोग फटाफट से। क्वेश्चन नंबर दिया है आपके सामने सेवन, सभी लोग सेवन करेंगे फटाफट से। ये भी हमारे क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर क्या होगा, चलिए दीजिए आंसर।
देखिए सेवन क्या कह रहा है आप लोगों से, अगर सेवन की हम बात करें कि कौन सा अंग है, ये आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर, इनमें से कौन सा अंग रहेगा जिसको सुई से चुभने पर कोई दर्द नहीं होता, भाई कौन सा अंग होगा आपका? चलिए ब्रेन आंसर आ रहा है, बहुत ही अच्छी बात है, आपका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन जो बी पर दिया गया है, ब्रेन हमारे क्वेश्चन का सही आंसर होगा। हमारे आंतरिक मस्तिष्क की अगर बात करें तो इसमें जो है आपका सुई के चुभने से कोई दर्द महसूस नहीं होगा। इसके अलावा त्वचा, हृदय, आँख है, इन सभी में आपका जो है पेन फील होगा, ठीक है, क्योंकि मस्तिष्क में किसी भी प्रकार के दर्द या स्पर्श की जो आपके रिसेप्टर होते हैं वो नहीं चलिए अब आ रही है आपको, आप सभी को आवाज़ वगैरह अच्छे से आ रही है? थोड़ा सा इंटरनेट का इशू हो गया था आई थिंक। चलिए तो क्वेश्चन नंबर एट करेंगे अब आप लोग, थोड़ा सा इंटरनेट का इशू हो गया था यहाँ पर। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट के बारे में, तो फटाफट से आप लोग आंसर देंगे कि कतर में जो आपका फीफा विश्व कप का आयोजन होने वाला है 2022 में, तो ये कौन सा संस्करण है, चलिए कौन सा एडिशन रहेगा आपका फीफा का, ये आपसे पूछा जा रहा है। बिल्कुल बाईस ट्वेंटी टू कौन सा होगा आपका यहाँ पर, बाईसवां यहाँ पर संस्करण रहेगा। कतर में इसका आयोजन जो है मुख्यतः होने वाला है, खाड़ी देश रहेगा आपका कतर, ठीक है। इससे पहले 2018 में आपका हुआ था ये इक्कीसवां। चलिए तो राइट आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन जो सी पर आपका दिया गया है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन करेंगे भैया आप सभी लोग। अब नाइन का हमारा आंसर क्या होगा? भारतीय विज्ञान संस्थान की बात की जा रही है भैया, ये कहाँ स्थित है? भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है वो आप लोगों को बताना है। राइट आंसर हमारे क्वेश्चन का जो है क्या बनेगा? चलिए सभी आंसर करेंगे भाई। क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर दिया है नाइन। देखिए नाइन कह रहा है आप लोगों से कि भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ पर है, तो भैया आपका कोलकाता, माफ कीजिए कहाँ, बेंगलोर में रहेगा, जो ऑप्शन डी पर आपका दिया गया है। कहाँ पर है ये? बेंगलोर में। ये क्वेश्चन बनता है एग्जाम में। सत्ताईस मई उन्नीस सौ नौ को इसकी स्थापना करी जाती है। भारतीय विज्ञान संस्थान की जो स्थापना होती है वही उन्नीस सौ नौ में करी जाती है, और ये कहाँ पर है? बेंगलोर में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे अब हम। अब देखिए ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आता है, SSC GD में भी पूछा गया है, गठिया रक्त में जो है किस अम्ल की अधिकता के कारण होता है। जो गठिया जो होता है रक्त में आपका, उसको पूछा जा रहा है कि कौन सा एसिड है इसकी अधिकता से ये हो जाता है, ठीक है। ये आपको बताना है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दिया है टेन। चलिए टेन करेंगे सभी लोग।
देखिए टेन कह रहा है आप लोगों से गठिया रक्त में किस अम्ल की अधिकता के कारण यहाँ पर जो है होता है ये। तो याद रखिएगा भी राइट आंसर हमारा क्या बनेगा इस क्वेश्चन का, बिल्कुल राइट आंसर होगा आपको यहाँ पर यूरिक एसिड, जो ऑप्शन हमारा दिया है यहाँ पर बी पर। यूरिक एसिड की अधिकता के कारण आपका जो है गठिया बन जाता है, इसीलिए कहा जाता है भी टॉयलेट जो है समय समय पर करना चाहिए, ज़्यादा समय तक जो है आपका नहीं रोकना चाहिए, क्योंकि ऐसी जो है दिक्कतें आ जाती है। काफ़ी सारे जो है विषैले तत्व हमारे जो है हम जो है उत्सर्जित करते हैं। चलिए question number eleven, oil of vitriol की बात की जा रही है, हम पढ़ चुके हैं, सभी लोग आंसर देंगे, जो लोग रेगुलर जुड़ते हैं उनको पता होगा इसका आंसर हमारा क्या होगा। ऑयल ऑफ विट्रियल का रासायनिक सूत्र पूछा जा रहा है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है और कई बार इसके बारे में डिस्कस हम जो है कर चुके हैं, ठीक है। देखिए ऑयल ऑफ विट्रियल की बात की जा रही है, एक दूसरा नाम रहेगा, किसका दूसरा नाम है ये? चलिए जल्दी से बताएंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर आपका दिया है eleven, H two S O four क्या है आपका? H two S O four, right answer होगा option D. Oil of vitriol की अगर हम बात करेंगे तो वो हो जाएगा आपका H two S O four. किसको जानते हैं हम H two S O four के नाम से? बिल्कुल सल्फ्यूरिक एसिड। चलिए ट्वेल्व करेंगे अब हम लोग यहाँ पर। ट्वेल्व कहता है आपसे कौन सा चोल राजा है जिसने तंजौर में राज राजेश्वर मंदिर जो है बनवाया था? चलिए भाई क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व करिएगा फटाफट से। कौन सा चोल शासक रहा है जिसके द्वारा राज राजेश्वर का मंदिर बनवाया गया, वो आप लोगों को यहाँ पर बताना है। भाई राइट आंसर हमारे क्वेश्चन का क्या बनेगा ट्वेल्व का? देखिए ये क्वेश्चन एग्जाम में भी पूछा गया आपका। यहाँ पर राज राजेश्वर का मंदिर जो है इसको हम बृहदेश्वर के मंदिर के नाम से भी जानते हैं, जो कि कहाँ पर है आपका? तमिलनाडु में है। कहाँ पर है भाई? तमिलनाडु में रहेगा आपका बृहदेश्वर का मंदिर, जो कि राजा राज प्रथम जो थे, चोल प्रथम जो थे, इनके द्वारा ये बनवाया जाता है, ठीक है। इसके द्वारा राजा राज जो है चोल प्रथम थे उनके द्वारा बनवाया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर बढ़ेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैचों में कौन तीन हज़ार रन बनाने वाले पहले क्रिकेटर बने हैं? यानी कि भाई टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की बात की गई आप लोगों से, तीन हज़ार रन बनाने वाले पहले क्रिकेटर बने हैं विश्व के, तो वो कौन है वो आपको बताना है। Martin Guptill, Kane Williamson, Rohit Sharma या विराट कोहली? दीजिएगा आंसर क्वेश्चन नंबर थर्टीन। देखिए भाई क्वेश्चन नंबर आपका जो थर्टीन यहाँ पर कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय मैचों में यानी कि इंटरनेशनल जो है मैचों की बात आपसे की जा रही है, तीन हज़ार रन बनाने वाले पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचों की बात की जा रही है आपसे। तो याद रखिएगा विराट कोहली इसका आंसर होगा, जो ऑप्शन डी पर दिया गया भाई। सबसे पहले तीन हज़ार रन कंप्लीट करने वाले टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में विराट कोहली जो भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान हैं वो बनते हैं, ठीक है। वहीं दूसरे स्थान पर कौन रहते हैं? Martin Guptill.
चलिए चौदह मार्च 2021 को आपका जो इंग्लैंड के खिलाफ मैच होता है वहाँ पर आपका ये मुकाम हासिल करते हैं विराट कोहली, तीन हज़ार रन कंप्लीट होते हैं उनके। आगे बढ़ेंगे हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर कि मक्खन जो होता है आपको उसकी बात की जा रही बटर में कौन सा एसिड मौजूद होता है, इनमें से वो आपको बताना है। Citric acid, butyric acid, lactic अम्ल या ये सभी। चलिए फाइनली इलेक्ट्रिसिटी आपकी आ चुकी है और अब हम क्लास यहाँ से और अच्छे तरीके से कंटिन्यू करते हैं। सो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कह रहा है आपका कि मक्खन में कौन सा एसिड मौजूद होता है, ठीक है, वो आप लोगों को बताना है भाई। चलिए Ravi ji very good morning. Question number fourteen करेंगे आप सभी अब। देखिए भाई फोर्टीन कहता है कि मक्खन में कौन सा अम्ल रहता है, तो यहाँ पर हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई दही में हम सुनते हैं भाई कौन सा रहेगा आपका लैक्टिक रहता है, तो इसलिए कंफ्यूजन हो जाती है। याद रखिएगा ब्यूट्रिक एसिड होगा। चलिए बिल्कुल ऑप्शन बी की तरफ आप जा रहे हैं, बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा आप लोगों का। अभिषेक करेक्ट हो जाएगा, रवि दीप करेक्ट हो जाएगा आप लोगों का। ब्यूट्रिक एसिड इसका हमारे क्वेश्चन का सही आंसर होगा। इसको ब्यूटेनिक एसिड के नाम से भी हम जानते हैं। क्या कहते हैं इसको? ब्यूटेनिक एसिड भी कहते हैं, जो कि मक्खन में मौजूद होता है। चलिए जल में वायु का बुलबुला जो होता है भी किस प्रकार के लेंस की तरह ये कार्य करेगा वो आप लोगों से पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में कि जल में जो वायु का बुलबुला रहता है आपका इस प्रकार का, अगर हम बात करें तो वो किस प्रकार किस तरह का काम करता है। चलिए भाई आंसर दीजिएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का राइट आंसर हमारा क्या बनेगा। ठीक है, सेशन को लाइक जरूर करना जितने भी लोग अभी जुड़े हैं। चलिए क्या होगा आंसर। सो क्वेश्चन क्या कह रहा है आप लोगों से कि जल में वायु का जो बुलबुला है किस लेंस की भांति जो है आपका काम करता है। बिल्कुल, तो भाई अवतल लेंस कॉनकेव लेंस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो ऑप्शन हमारा दिया है यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अवतल लेंस इसका सही आंसर हो जाएगा भाई। ठीक है, किसकी तरह दिखेगा भाई हमें, किस लेंस की तरह काम करेगा, वो अवतल लेंस की तरह करेगा। ये क्वेश्चन एग्जाम में आपका पूछा जा चुका है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, एक आपकी मिश्र धातु जिसको हम गन मेटल कहते हैं, तो ये मिश्र धातु जो है आपकी किस किस से मिलकर बनी है वो आप लोगों को बताना है। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन करिएगा फटाफट से सभी लोग। देखिए जो गन मेटल आपकी रहेगी एक मिश्र धातु है। अब इससे ये किस किस से मिलकर बनती है, देखिए हमने छोटी सी ट्रिक के थ्रू इसको याद किया था पहले भी, तो हम किस प्रकार याद रखेंगे भाई, गन में जो है तांबा टिकाते हैं हम, गन में तांबा टिका जरा, तो थोड़ा सा आप एक बार लिख लें तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। गन से हो जाएगा आपका यहाँ पर, गन में से हो जाएगा गन मेटल, तांबा टिका से टिन याद रखेंगे, जरा से हम जस्ता याद रखेंगे, तो कौन सा हो जाएगा, कॉपर टिन जिंक हो जाएगा, जो ऑप्शन सी पर दिया गया है। इन तीनों की एक मिश्र धातु जिसको हम जानते हैं गन मेटल के नाम से। ठीक है।
चलिए गोवा का लोक नृत्य बताना, ये भी एग्जाम में पूछा गया आपका SSC के में। गोवा का लोक नृत्य कौन सा है इनमें से वो आपको बताना है यहाँ पर, फुगड़ी, माच, बिहू या फगुआ। चलिए सभी आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर हमारा यहाँ पर क्या बनने वाला है। चलिए भाई देखिए क्वेश्चन नंबर 17 आपसे क्या कह रहा है कि गोवा का लोक नृत्य है इनमें से वो आपको फाइंड करना है यहाँ पर कौन सा होगा। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आया हुआ है, सो फटाफट से भाई इसका सभी आंसर करेंगे। चलिए क्या आंसर आ रहा है आप लोगों के यहाँ पर? बिल्कुल ऑप्शन ए जितने भी लोगों का आ रहा है करेक्ट हो जाएगा। ये फुगड़ी जो है आपका कहाँ का हो जाएगा, ये गोवा का लोक नृत्य हो जाएगा। इसके अलावा माच दिया गया, अभी माच कहाँ का है, अगर माच की बात करें बिहू तो सभी को पता होगा ये हो जाएगा भाई हमारे असम का। वहीं हम फगुआ की बात करेंगे तो ये बिहार एंड झारखंड का हो जाएगा, ठीक है। माच की बात करेंगे तो ये मध्य प्रदेश का हो जाएगा भाई, कहाँ का हो जाएगा, मध्य प्रदेश का हो जाएगा, ठीक है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो गया इस क्वेश्चन का। चलिए अब देखिए ये क्वेश्चन हम पहले पढ़ चुके हैं और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, फिर से आपके सामने है ये क्वेश्चन कि नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए कौन सा सहजीवी जीवाणु जिम्मेदार है। ठीक है, मैंने अच्छे से हमने डिटेल्स में इसके बारे में डिस्कस किया था, तो फटाफट से आप लोग उसका राइट आंसर देंगे कि भाई नाइट्रोजन स्थिरीकरण जो है आपका नाइट्रोजन फिक्सेशन जो है इसकी बात की जा रही है। चलिए क्वेश्चन नंबर आप लोग करेंगे यहाँ पर अब 18, 18 का राइट आंसर हमारा क्या होगा। चलिए सभी आंसर देंगे, अच्छा क्वेश्चन है आप लोगों की स्क्रीन पर, राइट आंसर हमारा क्या बनेगा। देखिए भाई जो क्वेश्चन नंबर 18 है काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और एग्जाम में पूछा जाता है। नाइट्रोजन स्थिरीकरण जो होता है आपका सहजीवी जीवाणु यहाँ पर रहेगा आपका कौन सा, राइजोबियम। ये क्या है, एक बैक्टीरिया, लेकिन हमारे लिए फायदेमंद है, है तो एक बैक्टीरिया, ठीक है, लेकिन हमारे लिए फायदेमंद है किस प्रकार के कुछ भी पौधे होते हैं अगर इनकी हम बात करें तो मुक्त रूप से डायरेक्टली जो हमारे वातावरण में मौजूद नाइट्रोजन है उसको ग्रहण नहीं कर सकते, इसलिए आपका यहाँ पर क्या होता है कि ये जो राइजोबियम है दलहनी पौधे, मुख्यतः बात करेंगे तो जो दलहनी पौधे होते हैं उनकी जड़ों की गांठों में पाया जाता है और नाइट्रोजन का क्या करता है, फिक्सेशन, स्थिरीकरण करता है और नाइट्रेट में बदल देता है। तो कई बार क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि नाइट्रोजन से नाइट्रेट में बदलने का काम कौन करेगा इनमें से, इस प्रकार भी क्वेश्चन आता है। तो नाइट्रोजन से ये नाइट्रेट में बदल देता है जो कि पौधे आपका इजीली उसको ग्रहण कर सकते हैं नाइट्रेट के रूप में, किस रूप में, नाइट्रेट के रूप में। तो इस, इसलिए इसको कहा जाता है राइजोबियम को आपका क्या, नाइट्रोजन से नाइट्रो नाइट्रेट में बदलने वाला, ठीक है। सो राइट आंसर होगा option B rhizobium bacteria. Question number 19 करेंगे आप सभी लोग, अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है वो आप लोगों को बताना है अभी। चलिए सभी लोग आंसर देंगे, इस सेशन को लाइक करते हैं सभी लोग जितने लोग जुड़ते जा रहे हैं, ठीक है। चलिए।
अब क्वेश्चन नंबर 19 करेंगे, अंटार्कटिका की सबसे ऊँची चोटी पूछी जा रही है आपसे, हाईएस्ट पीक ऑफ अंटार्कटिका, पूरे अंटार्कटिका की सबसे उच्चतम बिंदु आप लोगों से पूछा गया है यहाँ पर। और क्वेश्चन नंबर 19 करेंगे आप सभी लोग फटाफट से। अब तो भाई ये कौन सा हो जाएगा, लगभग अड़तालीस सौ बानवे मीटर इसकी आपकी हाइट रहेगी, ऊंचाई रहेगी। हम बात कर चुके हैं इसके बारे में, माउंट विंसन, सो ऑप्शन बी पर आपका दिया गया है। माउंट विंसन जो है आपका अंटार्कटिका का हाईएस्ट पीक है, बिल्कुल ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। एल्ब्रुस कहाँ का हो जाएगा, यूरोप और रशिया में आपका रहेगा ये, मुख्य रूप से यूरोप की, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा हमारा, बिल्कुल यूरोप की रहेगी एल्ब्रुस जो आपका दिया है एल्ब्रुस। अब क्वेश्चन नंबर 20 की ओर बढ़ेंगे हम। ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान आप लोगों से पूछी जा रही है, और ऐसे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। चलिए तो फटाफट करेंगे आप लोग क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर क्या होगा भाई। अब 20 कह रहा है आप लोगों से कि ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान आप लोगों से यहाँ पर पूछा जा रहा है, राइट आंसर क्या होगा। देखिए डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाए कि ओलंपिक में कोई भी पदक जीतने वाली हमारी पहली भारतीय महिला कौन सी है, तो राइट आंसर हमारा कर्णम मल्लेश्वरी होता है, जो कि सिडनी ओलंपिक 2000 में आपका यहाँ पर जो है जीती हैं, ठीक है। लेकिन ये वेट लिफ्टर हैं, पहलवान नहीं है। यहाँ पर आपसे पूछा गया किसके बारे में, तो भैया आपका रसलर के बारे में पूछा गया, तो साक्षी मलिक इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा। 2016 जो रियो डी जेनेरियो में जो आपका होता है ओलंपिक, वहाँ पर ये ब्रॉन्ज मेडल जीतती हैं। कौन सा मेडल जीतती हैं, ये जो है ब्रॉन्ज मेडल जीतती हैं, याद रखिएगा। राइट आंसर हमारा ऑप्शन सी करेक्ट होगा, बिल्कुल रवि। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा कौन सा होगा, ऑप्शन सी होगा। अब देखिए ए ऑप्शन आपका इसलिए गलत हो जाएगा, जैसे कि हम चर्चा कर चुके हैं कि कर्णम मल्लेश्वरी एक वेट लिफ्टर नहीं है, ठीक है, रसलर नहीं है। यहाँ पर बात की गई मुख्यतः आपसे रसलर की, तो राइट आंसर साक्षी मलिक हमारा बनेगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए ऑप्शन कौन सा, सी करेक्ट होगा, इसका ए नहीं। कर्णम मल्लेश्वरी रिजर्व होता है जब आपसे पहली महिला पूछी जाती है डायरेक्टली, बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर आप करेंगे आप लोग 21। इलाहाबाद की संधि पूछी जाती है कई बार एग्जाम में कि भाई ये किस युद्ध के बाद होती है, किस किस के मध्य होती है, ये क्वेश्चन बहुत बनता है। तो यहाँ पूछा गया है इलाहाबाद की संधि मुगल सम्राट और आपका रॉबर्ट क्लाइव के मध्य होती है, तो कौन सा मुगल शासक रहा है जिसके मध्य ये संधि जो है होती है। अब देखिए कौन से युद्ध के बाद हुई होगी, तो आप आइडिया लगा सकते हैं ये होती है कब, 1765 में होती है, तो कौन से युद्ध के बाद ये हो सकती है, दीजिएगा आंसर। बिल्कुल अनवर जी, बी क्वेश्चन का राइट आंसर, इसका बी नहीं होगा। चलिए देखिए ओलंपिक में बात की गई थी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में, उसका राइट आंसर आपका साक्षी मलिक रहेगा। अब यहाँ पर हम बात करें ट्वेंटी वन के बारे में कि इलाहाबाद की संधि में आपका जो है बात की जा रही है आपसे रॉबर्ट क्लाइव और किसके मध्य, तो भैया आपका किसके मध्य होता है? शाह आलम द्वितीय, जो ऑप्शन सी पर आपका दिया गया, इसका भी राइट आंसर हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, शाह आलम द्वितीय, बिल्कुल ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। दीप आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यहाँ पर अभिषेक करेक्ट हो जाएगा इसका बिल्कुल। बक्सर का युद्ध के बाद कौन सा युद्ध होता है भाई? यहाँ पर आपका सत्रह में बक्सर के युद्ध के बाद आपकी होती है इलाहाबाद की संधि। ये क्वेश्चन बनता है एग्जाम में। अब एक अग, अगला क्वेश्चन जो है आपका बहुत ही सिंपल सा है, कौन सी नदी जो है आपका बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है, वो आप लोगों से पूछा जा रहा है। चलिए सभी आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर दिया है ट्वेंटी टू, <clears throat> यानी कि बे ऑफ बंगाल में गिरने वाली कौन सी नदी रहेगी यहाँ पर, वो आपको बताना है। दीजिएगा आंसर। देखिए बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदी पूछी गई, सतलुज, नर्मदा, कृष्णा, चंबल, कौन सी हो सकती है भाई? चलिए क्या आ रहा है आप लोगों का आंसर यहाँ पर? देखिए इसका राइट आंसर हमारा बनेगा यहाँ पर कृष्णा रिवर जो है आपकी कौन सी नदी हो जाएगी? कृष्णा रिवर, इसका सही आंसर हो जाएगा। महाबलेश्वर से निकलती है आपकी ये और आंध्र प्रदेश के साइड से होते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर ये गिर जाती है। ठीक है, और लगभग चौदह सौ किलोमीटर इसकी आपकी लेंथ रहेगी। अब यहाँ पर बात करें अन्य नदियों के बारे में भी, नर्मदा कहाँ पर जाती है? खंबात की खाड़ी यानी कि अरेबियन सी में जाती है। सतलज भी आपका एक तरीके से हम कह सकते हैं भाई आपका अरेबियन सी में जाती है क्योंकि ये चेनाब में जाकर मिल जाती है। ठीक है, उसके बाद चंबल की हम बात करेंगे तो चंबल आपका जो है यमुना की सहायक नदी के रूप में जानी जाती है। तो राइट आंसर होगा हमारा इसका कृष्णा। ठीक है, कौन सी नदी होगी? कृष्णा नदी आपकी यहाँ पर होगी जो कि आपका बे ऑफ बंगाल में जाकर गिर जाती है। अब ट्वेंटी थ्री करेंगे आप तो आंसर करेंगे भाई सभी लोग। राइट आंसर हमारे यहाँ पर क्या बनेगा? <clears throat> देखिए क्वेश्चन कहता है आपसे पंद्रह वित्त आयोग आ, किसकी अध्यक्षता में है, वो आप लोगों को यहाँ पर बताना है। और राइट आंसर हमारा क्या बनने वाला है इस क्वेश्चन का? एन के सिंह, बिल्कुल। सो राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन जो हमारा बी पर दिया गया है दो हज़ार बीस इक्कीस से दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक आपका ये रहने वाला है। चलिए थोड़ा सा इंटरनेट का इशू हो रहा है आई थिंक यहाँ पर। चलिए अब सारी चीज़ें ठीक हैं तो आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का। ठीक है, पंद्रह वित्त आयोग की बातें कर रहा है क्वेश्चन।
तो भाई पंद्रहवें वित्त आयोग की बात कर रहा है क्वेश्चन आप लोगों से कि पंद्रहवें वित्त आयोग किसकी अध्यक्षता में, तो एन के इसका, एन के सिंह इसका सही आंसर हमारा यहाँ पर हो जाएगा। कई बार पूछा जाता है आपसे डायरेक्टली कि आपका जो है जो वित्त आयोग है ये कौन से आर्टिकल से संबंधित है जिसके द्वारा आपका जो है प्रेसिडेंट इसकी इसको जो है गठित करता है। तो याद रखना है हमें आर्टिकल कौन सा होगा, हम पढ़ चुके हैं हालांकि इसको, आर्टिकल होगा हमारा 280, अनुच्छेद 280 के द्वारा आपका प्रेसिडेंट के द्वारा गठित किया जाता है आपका वित्त आयोग। वहीं प्रथम वित्त आयोग की बात करेंगे हम तो वो होते हैं उसके अध्यक्ष के सी नियोगी, ठीक है, कौन होते हैं? के सी नियोगी जो है आपका प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष रहते हैं, ये पूछा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर करेंगे आप लोग अब 24। ये पूछा जाता है क्वेश्चन एग्जाम में कई बार, international association of athletics federation जो है आपका आई ए ए एफ का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? New York, Berlin, Geneva, Monaco. चलिए ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में आपका, आंसर करेंगे सभी लोग आप। क्वेश्चन नंबर आपका जो दिया है स्क्रीन पर 24, क्या होगा भैया आंसर 24 का? तो देखिए international association of athletics federation जो है इसका हेडक्वार्टर आपको कई बार पूछा जाता है, यूरोप में है आपका, मोनाको में, ठीक है, मोनाको यूरोप में आपका इस, इसका हेडक्वार्टर है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। 1912 में आपका यानी कि 1912 में इसकी स्थापना करी जाती है। स्थापना कब होती है इसकी? 1912 में, बिल्कुल। जितने भी लोगों का ऑप्शन दिया है सही आंसर हो जाएगा। मोनाको यूरोप में आपका रहेगा। 1912 में स्थापना होती है international association of athletics federation. अब भाई क्वेश्चन नंबर 25 कई बार पढ़ चुके हैं क्योंकि एग्जाम में आता है यहाँ से एक आध क्वेश्चन। कौन से स्वाद रिसेप्टर आपके जो है जीभ के पीछे स्थित होते हैं भाई, अंत में कौन से होते हैं ये आपसे पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 25 फटाफट से आंसर देंगे, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पर आपसे कहा जा रहा है कौन से स्वाद ग्राहक पीछे स्थित होते हैं जीभ के, वो आपसे पूछा जा रहा है। तो शुरुआत में कोई भी चीज़ हो, अगर अच्छी चीज़ नहीं है भाई, कोई भी हम रिलेशन की बात कर रहे हैं, किसी व्यक्ति की बात कर रहे हैं, तो शुरू में तो भाई सभी लोग मीठा मीठा बोलते हैं तो कैसा लगता है मीठा, बाद में रिश्ते जो है आपके नमकीन और खट्टे और कड़वे होते जाते हैं, तो अंत में कैसे होते हैं कड़वे। तो लास्ट में कौन सा रहेगा आपका रिसेप्टर, यहाँ पर कड़वा रहेगा, ठीक है, कौन सा रहेगा, कड़वा रहेगा, ठीक है। तो इस प्रकार हम याद रख सकते हैं। सबसे पहले क्या भाई स्वीट, उसके बाद जो है आपका नमकीन, उसके बाद खट्टे होते जाते हैं और अंत में कड़वाहट आ जाती है भाई। तो इस प्रकार थोड़ा सा हम याद रख सकते हैं इसको, ठीक है। तो अंत में कौन सा होगा आपका बिटर, यानी कि कड़वे जो है आपका रहता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 26, 26 करिएगा। अब ये क्वेश्चन अभी पूछा गया था आपका SSC CHSL के एग्जाम में कि भारत के संविधान में कौन से आर्टिकल हैं जो कि हमें धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी देते हैं, कौन से आर्टिकल रहेंगे आपसे पूछा जाता है एग्जाम में। चलिए आंसर करेंगे आप सभी लोग, राइट आंसर हमारा क्या होगा क्वेश्चन नंबर 26 का।
देखिए तो क्वेश्चन नंबर 26 जो है आपका राइट आंसर हमारा होगा आर्टिकल 25 से 28, जो ऑप्शन हमारा बी पर दिया गया है। और कई बार ये वाला क्वेश्चन आता है, कंफ्यूजन होती है आर्टिकल नाइन, अ, 1922 में ये वाले में कंफ्यूजन होती है कुछ लोगों को, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर, जो कि हमारे किसके अंतर्गत आता है, भाग तीन के अंतर्गत ही आएंगे आपके, ये संविधान का जो भाग तीन है उसी के अंतर्गत आते हैं हमारे फंडामेंटल राइट के अंदर, जो कि 12 से 35 के मध्य आपके दिए गए हैं। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, बिल्कुल। चलिए अब देखिए ये क्वेश्चन आपका एसएससी के एग्जाम में पूछा गया है, लाल बाग किला भारत के किस पड़ोसी देश में स्थित है? माफ कीजिएगा एनटीपीसी में आया था आपका ये वाला क्वेश्चन, एसएससी में नहीं। तो भाई लाल बाग किला की बात की जा रही है आपसे, भा-, अ, भारत के किस पड़ोसी देश में स्थित है वो आपको बताना है। चलिए सभी आंसर दीजिएगा, क्या होगा right answer? Pakistan, Sri Lanka, China या बांग्लादेश? कौन सा भारतीय राज्य है आपका जहाँ पर, अ, माफ कीजिएगा भारत का कौन सा पड़ोसी देश है जहाँ पर लाल बाग किला स्थित है? तो मुगल शासन के दौरान ये बनाया जाता है आपका लाल बाग किला, जो कि आपका बांग्लादेश में स्थित है, बांग्लादेश के ढाका में जो स्थित है। तो ऑप्शन राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। बांग्लादेश के ढाका में स्थित है लाल बाग किला, जो कि आपका मुगल शासन के दौरान इसका निर्माण जो है करवाया जाता है। स्टार्टिंग होती है इसका आपका आजम शाह जब, अ, के दौरान निर्माण की शुरुआत करता है अभी आजम शाह, जो कि औरंगजेब का पुत्र रहा था, ठीक है। तो बांग्लादेश में स्थित रहेगा, कुछ इस प्रकार का दिखता है आपका ये। चलिए 28 करेंगे अब आप लोग। ये क्वेश्चन हम कई बार पढ़ चुके हैं तो देखते ही आप लोगों का आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हड़प नीति के आधार पर किसका विलय नहीं किया गया था, किस पर अधिकार नहीं किया गया था, इन चारों में से झांसी, सतारा, जूनागढ़ और नागपुर। क्या आ रहा है आप लोगों का आंसर क्वेश्चन नंबर 28 का? देखिए भाई 28 कह रहा है आप लोगों से कि निम्नलिखित में से किसे व्यपगत के सिद्धांत यानी कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की बात की जाए उस, उसके आधार पर अधिकार नहीं किया गया था। तो जूनागढ़ जो है आपका ये भारत की आज़ादी के बाद तक अगर हम बात करें उसके बाद इस पर जो है अधिकार होता है, इस रियासत को जो शामिल किया जाता है। तो राइट आंसर हमारे यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन जो सी पर दिया गया है। अब क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि जूनागढ़ जो है, जूनागढ़ से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपका एग्जाम में, अभी, अ, I think NTPC में भी पूछा गया था वाला क्वेश्चन कि जूनागढ़ का अंतिम नवाब कौन था, अंतिम शासक पूछा जाता है जो कि भारत की आज़ादी के आज़ादी के समय रहा था, इसलिए पूछा जाता है कि आज़ादी के आज़ादी के समय जूनागढ़ पर कौन शासन कर रहा था, ये क्वेश्चन एग्जाम में आपका आता है। तो याद रखना है आपको महाबत मोहम्मद जो है आपका खानजी तृतीय जो था इस पर शासक कर रहा था, जो कि दसवां नवाब रहा था इसका, ठीक है। मोहम्मद महाबत खानजी तृतीय जो कि 1948 तक इस पर शासन करता है, ये क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलता है।
बिल्कुल, सतारा सबसे पहले शिकार बनती हुई डलहौजी की हड़प नीति का। भारत का पहला तैरता प्राथमिक विद्यालय किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है वो आपको बताना है। पिक्चर के तो हम देख सकते हैं इसको, तो फटाफट से आंसर देंगे आप लोग क्वेश्चन नंबर 29 का। India first ever floating elementary school की बात की जा रही है आप लोगों से यहाँ पर, जम्मू कश्मीर, केरल, मणिपुर या असम। चलिए देखते हैं कितने लोग आंसर दे पाते हैं। हम पढ़ चुके हैं अच्छे से इसको, तो उम्मीद है सभी का आंसर आना चाहिए इसका। सो भाई यहाँ पर बात की गई है पहला तैरता हुआ स्कूल। तैरती हुई तीन चार चीज़ें जो बहुत पूछी जाती हैं भाई। एक तो राष्ट्रीय उद्यान है आपका, पहले बहुत पूछा जाता था ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। और किस झील में है ये झील पूछी जाती है आपकी, किस राज्य में है ये राज्य पूछा जाता है। ये दोनों ही चीज़ एक ही जगह है। तो भाई राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो कौन सी झील में है? कीबुल लामजाओ कहाँ पर है? मणिपुर में है। तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान रहेगा, ठीक है। और उसी झील में रहेगी आपकी क्या, ये तैरता हुआ विद्यालय, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो सी पर दिया गया है मणिपुर, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए तो राइट आंसर हमारा क्या बनेगा यहाँ पर, ऑप्शन जो सी पर आपका दिया गया है बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा मणिपुर। तो ये स्कूल जो है आपका इसका नाम दिया गया है लोकटक फ्लोटिंग एलिमेंट्री स्कूल, ठीक है। लोकटक झील पे है, लाइफलाइन ऑफ मणिपुर कहते हैं इस झील को। चलिए भाई, नोकिया के सीईओ कौन है? क्वेश्चन नंबर थर्टी, नोकिया के सीईओ आपसे पूछे जा रहे हैं। तो जो कंपनियों के सीईओ हैं वहाँ से क्वेश्चन आता है भाई, अगस्त 2020 से इस पद पर हैं नोकिया के सीईओ के रूप में। ये बताएंगे आप लोग राइट आंसर क्या होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी करेंगे सभी। सो अभी थर्टी कहता है आपसे नोकिया के सीईओ कौन है, वो आप लोगों से पूछा गया है। और कई बार पूछा था नोकिया का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, स्थापना कब हुई थी इसकी, ये क्वेश्चन भी हमें देखने को मिलता है। तो फिनलैंड में है, अठारह सौ पैंसठ में इसकी स्थापना करी जाती है नोकिया की। जल्दी से आंसर दें क्वेश्चन नंबर थर्टी का। देखिए राइट आंसर हमारे इसका बनेगा पेक्का लुंडमार्क, जो ऑप्शन आपका डी पर दिया गया है। ये अगस्त 2020 से इस पद पर हैं। इस राष्ट्रपति शासन किसी भी राष्ट्र राज्य में हम देखते हैं भी राज्य में आपका लगाया जाता है, वहाँ के संवैधानिक तंत्र विफल होने के बाद जो है राष्ट्रपति तो अपने हाथों में शासन ले लेता है और राज्यपाल वहाँ पर जो शासन करता है राष्ट्रपति की ओर से, ठीक है। तो राष्ट्रपति शासन अधिकतम की अवधि पूछी जा रही है कितने वर्ष की हो सकती है कि भाई इसके बाद उसमें चुनाव करवाइए, किसी को नियुक्त कीजिए, राष्ट्रपति शासन नहीं चलेगा। तो इसकी अवधि बताई गई है कि भाई कितनी अवधि है। और राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद के द्वारा लगता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, किस अनुच्छेद में दिया गया है ये इमरजेंसी, ये वाली राष्ट्रपति शासन वाली इमरजेंसी के बारे में बताएंगे आंसर।
चलिए चलिए अब ठीक चल रहा है थोड़ा सा। आज इंटरनेट का बहुत ज़्यादा इशू हो रहा है, थोड़ा सा इसको जो है हम आज देखने वाला हूँ इसको मैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन करेंगे आप सभी लोग फटाफट से। तो थर्टी वन कहता है कि राष्ट्रपति शासन की अधिकतम अवधि क्या है आपकी, तो याद रखिए तीन वर्ष है, लेकिन शर्त यहाँ पर यह है कि प्रत्येक छः माह बाद, देखिए एवरी सिक्स मंथ, हर प्रत्येक छः माह बाद क्या करना होगा, संसद की मंजूरी लेनी होगी भाई यहाँ पर, ठीक है, इसकी संसद की मंजूरी लेनी होगी, तीन वर्ष तक आपका ये बढ़ाया जा सकता है। तो ये क्वेश्चन हमें एग्जाम में देखने को मिलता है, थ्री ईयर याद रखिएगा आप लोग। कौन से आर्टिकल में दिया गया है, इसके बारे में किस आर्टिकल में चर्चा की गई है राष्ट्रपति शासन की अगर हम बात करें तो तीन सौ बावन नेशनल इमरजेंसी होता है, तीन सौ छप्पन में दिया गया है राष्ट्रपति शासन, और तीन सौ साठ में दिया गया है financial emergency. Question number thirty two करिएगा सभी लोग अब। चलिए थर्टी टू करेंगे सभी अब। बनारस के केंद्रीय हिंदू विद्यालय जो है आपका, उसकी स्थापना जो है आपकी अठारह सौ अंठानवे में की थी, किसके द्वारा? विद्यालय थोड़ा गलत लिखा है ठीक है, चलिए प्रकार आ जाएगा हमारा ये। तो आंसर करेंगे आप लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का आंसर क्या होगा, सभी आंसर देंगे भाई। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू आप लोगों की स्क्रीन पर है। बनारस का जो केंद्रीय हिंदू विश्वविद्यालय विद्यालय जो रहा है उसकी स्थापना अठारह सौ अंठानवे में किसके द्वारा करी जाती है, तो याद रखिएगा भाई एनी बेसेंट जो थी इनके द्वारा की जाती है, ठीक है। ये वही एनी बेसेंट है जो उन्नीस सौ सत्रह में कोलकाता जो अधिवेशन होता है कांग्रेस का, तो पहली कोई महिला रहती हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली, ठीक है। सो राइट आंसर हमारा ऑप्शन डी यहाँ पर बनेगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। बाद में उन्नीस सौ सोलह में क्या होता है, मदन मोहन मालवीय को ये आपका आ, ये आप उसको डेवलप करते हैं, आगे जाके वो इसको संभालते हैं, इस विश्वविद्यालय को आपका बनाते हैं बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, ठीक है, उन्नीस सौ सोलह में। तो कई बार पूछा था वाला क्वेश्चन। चलिए भाई थर्टी थ्री हमारा अंतिम क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन आज का। रेड ओलियंडर पुस्तक के लेखक कौन है? आप लोग चाहें तो इस क्वेश्चन को नोट करके रख लें, ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में ये बना है और पूछा भी जा सकता है, तो ऐसे क्वेश्चन को आप नोट कर लिया करें, क्योंकि कुछ हमारी ऐतिहासिक ऐसी पुस्तकें हैं वहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आने लग रहे हैं। तो बताएंगे आप लोग राइट आंसर हमारा क्या बनेगा। और भाई कल सुबह आप सभी लोगों को जुड़ना है यहाँ पर आठ पंद्रह पर सेशन होगा, बाकी कल Unacademy पर तीन सेशन रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर शायद यूट्यूब पर आपसे मुलाकात ना हो कल सुबह। चलिए तो क्वेश्चन नंबर आपको थर्टी थ्री का आंसर हमारा क्या बनेगा? रेड ओलियंडर पुस्तक के लेखक आप लोगों से पूछे जा रहे हैं, सो याद रखिएगा राइट आंसर हमारा क्या बनेगा यहाँ पर थर्टी थ्री का। सभी आंसर दीजिएगा थर्टी थ्री का।
चलिए क्या होगा आंसर? देखिए भाई इसका राइट आंसर होगा हमारे यहाँ पर रविन्द्रनाथ टैगोर। गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर जो है इसका राइट आंसर हमारे यहाँ पर हो जाएगा, जो ऑप्शन बी पर आपका दिया गया है। रेड ओलेंडियर पुस्तक के आपके लेखक हैं। वर्ष 1925 में ये पुस्तक को प्रकाशित करा जाता है, रेड ओलेंडियर। याद रखिएगा ये क्वेश्चन एग्जाम बनता है आपका, ठीक है। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट होगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए तो भाई सेशन आज का यहाँ पर आपका होता है कंप्लीट। कल मॉर्निंग में आपसे मुलाकात होगी, हो सकता है ये वाला सेशन ना हो क्योंकि कल Unacademy पर सेशन रहने वाले हैं सुबह से ही, यानी कि भाई एक आठ बजे हो सकता है, तो ये सेशन नहीं होगा फिर आपका। उसके बाद आपका दस से बारह यानी कि लगभग तीन घंटे का सेशन होने वाले हैं कल Unacademy पर। तो भाई सभी लोग जुड़ जाएँ, फॉलो कर लें Unacademy पर जाकर, ठीक है। और करंट अफेयर पढ़ेंगे वहाँ पर कौन सा वाला जो 2021 का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है, ज़्यादातर उसको कवर अप करेंगे। एक रीजनिंग का सेशन रहेगा सुबह मॉर्निंग में, हो सकता है एट ए एम वाला ये सेशन यूट्यूब पर आपका ना हो कल, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा याद रखें आप लोग। एंड सभी का बहुत बहुत धन्यवाद सेशन में जुड़ने के लिए। लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब करके रखें जिससे आपको क्लासेस मिलती रहें। बाकी आप लोग कल Unacademy पर जुड़ें, अभी भी सेशन होगा आपका Unacademy पर टेन ए एम, एक छोटा सा सेशन रहेगा। बाकी कल आपके सेशन रहेंगे सुबह आठ बजे से ही क्लासेस आपकी Unacademy पर स्टार्ट हो जाएंगी। सभी लोग जुड़ें, ठीक है। एंड पीडीएफ वगैरह Download करते रहें। क्वेश्चन की क्वेश्चन का जो है लेवल काफ़ी अच्छा होता है, जो कि आपके जो है एग्ज़ाम से रिलेटेड रहता है। काफ़ी क्वेश्चन आपको हमारे क्लासेस में से देखने को मिलेंगे, तो थोड़ा सा इन क्वेश्चन को नोट करते जाएं आप लोग। अगर डेली जुड़ ही रहे हैं सेशन में, अपना समय दे ही रहे हैं, तो थोड़ा थोड़ी बहुत क्वेश्चन यहाँ से जो है आप नोट ज़रूर किया करें वन लाइनर में, जिससे एग्ज़ाम टाइम आप रिवीजन करके जाएँ और आप एग्ज़ाम में क्वेश्चन देखने को आपको मिलने वाले हैं। ठीक।